गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। class 3rd के लिए टॉपिक है Geometrical shapes. बेटा आकार जो होते हैं ना, उनके बारे में हम शेप्स के बारे में पढ़ेंगे। लाइनों जो लाइंस होती है ना, पेंसिल से हम, आप पेंसिल से ड्रॉ करते हैं लाइन, उससे कुछ तस्वीरें बन जाती हैं, उनको हम शेप्स कहते हैं। तो आइए अब हम मैं आपको आ, कुछ शेप्स के बारे में पढ़ाऊँगी class 3rd के लिए। बेटा पहली शेप है स्क्वायर। देखो इस तरह से, इस तरह से लाइन मारी हुई, चार लाइनों वाली एक तस्वीर बन गई, इसे हम स्क्वायर कहते हैं। लेकिन इस पिक्चर में आपको क्या है सामने दिख रहा होगा बेटा, स्क्वायर जो होता है ना, इसकी सारी की सारी साइड्स बराबर होती हैं। अब आपको पेंसिल यूज़ करना तो ये this one scale use करना तो आता होगा ना। स्केल से अगर हम देखा जाए, अगर आप सीधी भाषा में समझें, जितनी बड़ी ऊपर वाली लाइन है उतनी ही नीचे साइड वाली, उस साइड वाली, लेफ्ट साइड वाली, राइट साइड वाली, टॉप बॉटम सभी जो लाइनें हैं वो बराबर होती है। बराबर लाइंस को जोड़ करके जब हम एक पिक्चर बना देते हैं ना इस तरह से, तो वो स्क्वायर कहलाती है। ठीक है बेटा, this is a square, it has four sides and four corners, all its sides are of same length, same होती है स्क्वायर की। ये टू डायमेंशनल फिगर होती है, तो इसको आप पेपर पे ड्रॉ करते हैं। ठीक है बेटा, अगर आप डाइस लेंगे ना, जो खेलने वाला जिससे आप लूडो के टाइम यूज़ करते हैं, अगर आप उसे पेपर पे पकड़ेंगे, बॉटम से अगर आप खींचेंगे इस तरह से लाइन, तो वो स्क्वायर मिलेगा आपको। This shape can be obtained when you put a die on a piece of paper and move a pencil along the edge of the bottom face. यही कहा मैंने आपको, जब आप लूडो वाला ये जो डाइस है इसको आप पेपर पे रखेंगे, नीचे जो बाउंड्री लाइन बना देंगे वो उससे आपको ये वाली तस्वीर स्क्वायर जो है मिल जाएगी। अब नेक्स्ट पेज पे आओ बेटा, देखो उसके बाद हमें है पढ़ना रेक्टेंगल। ठीक है बेटा, अब रेक्टेंगल, रेक्टेंगल भी इसी का, इसी तरह का होता है, फ़र्क सिर्फ उतना होता है रेक्टेंगल में और, और स्क्वायर में। रेक्टेंगल की, स्क्वायर की सारी साइड्स बराबर होती हैं, रेक्टेंगल की जो है अपोजिट वंस बराबर होती हैं। टॉप वाली अगर दो सेंटीमीटर होगी या चार सेंटीमीटर होगी तो बॉटम वाली भी चार सेंटीमीटर होगी। लेफ्ट साइड वाली अगर दो सेंटीमीटर होगी तो राइट साइड वाली भी दो सेंटीमीटर होगी, सारी लेकिन बराबर नहीं होंगी। This is a rectangle. आप अपनी बुक में पेज नंबर 78 पे ध्यान दिया, अगर आपको प्रिंट लाइट जो है वो कम आ रहा है नज़र, तो आप अपनी पेज नंबर 78 पे खोलिए बेटा। This is a rectangle, it has four sides, four corners. Four corner होते हैं कोने, कोने इसमें चार हैं, अपोजिट साइड्स और ऑफ सेम लेंथ, यानी कि मैंने आपको बताया top bottom left right side, opposite side जो होती है वो बराबर होती है। Keeping a match box on a piece of paper, माचिस की डिब्बी अगर आप पेपर पेज, पेज पे लेंगे तो बॉटम एज पे अगर वही जैसे पेंसिल से आप लकीर आपने स्क्वायर में उसमें डाइस में बनाई, इसमें भी बनाएंगे तो आपको एक रेक्टेंगल मिल जाएगा। ठीक है बेटा, Some objects which can be used by tracing a rectangle are, आप अपना पेंसिल बॉक्स ले लीजिए, चिट्ठी ले लीजिए जो रेक्टेंगुलर शेप की होती हैं बेटा, बुक्स आपकी लगभग रेक्टेंगुलर शेप की होती हैं, उसमें भी अगर बॉटम एज पे ट्रेस करेंगे आपको रेक्टेंगल मिल जाएगा। ठीक है बेटा, अब नेक्स्ट पेज पे आइए। अब है एक और शेप, त्रिकोण यानी कि ट्रायंगल। ट्रायंगल पढ़ते हैं बेटा, ट्रायंगल क्या होता है? ट्रायंगल जो होता है, दिस इज़ अ ट्रायंगल, देखा, the it has three sides and three vertices. Vertices भी होते हैं, कोने, तीन साइड है, देखो मैंने इसमें पेंसिल से लिखा हुआ one side two side three side, तीन साइड होती हैं इसकी और तीन कॉर्नर होते हैं, और three sides of a triangle may or may not be equal. ये वाली तो बराबर है आपको तीनों साइड, कहीं पर ये ये देखो ये वाली एक लंबी है एक छोटी है, इस तरह से तीनों क्यों अलग अलग दिखाई हुई है, क्योंकि ये सब भी ट्रायंगल हैं। आप इस चौथी वाली कोई नहीं ट्रायंगल बोलेंगे, इसकी साइड्स सेम हो भी सकती हैं नहीं भी हो सकती हैं। ठीक है बेटा, this shape is obtained when we keep a triangle wooden box. अब देखिए ये जो होता है ज्योमेट्री बॉक्स में ये जो होते हैं ना ये वाले, अगर आप इन चीज़ों को भी अगर पेंसिल से ट्रेस करेंगे तो आपको ट्रायंगल मिल जाएगा। अब है नेक्स्ट, देखो बेटा सर्कल। सर्कल होता है, क्या होता है सर्कल? होता है गोल। तो अब हम सर्कल के बारे में क्या पढ़ेंगे? It has no corner, इसका कोई कोना नहीं होता है। This shape can be trace. अभी आपको ट्रेस कैसे कर सकते हैं पेपर पे, अगर आप बैंगल लेंगे ना अपनी मम्मा की, तो चूड़ी लेंगे, उसको गोल करेंगे बीच में, या वन रुपी कॉइन लेंगे, तो ध्यान रखेंगे रुपी के साथ आपको कॉइन के साथ खेलना नहीं है, बिल्कुल भी मुंह में नहीं डालना है। एक कैरम कॉइन ले सकते हैं, इस तरह से जो है आप सर्कल कर सकते हो, ट्रेस कर सकते हैं बेटा। ठीक है बेटा, अब नेक्स्ट इतना आज के लिए बेटा आपको मैंने Geometrical shapes बताई। टू डायमेंशनल, टू डायमेंशनल क्या होती है, इसकी लेंथ ब्रेड्थ होती है, हाइट नहीं होती, और इसको पेपर पे ड्रॉ करते हैं। ठीक है बेटा, ये मैंने आपको आज सिंपल जैसी जो है Geometrical shapes बताई। आज के लिए बच्चों इतना ही। Thank you, have a nice day.